HELLO दोस्तों, मेरा नाम है Yash, मैं आपका स्वागत करता हूँ मेरे YouTube channel AY AQUATIC NATURE पर। और आज का जो topic होने वाला है वो होने वाला है कि top 7 aquarium fishes that get big earlier. तो दोस्तों मैं सात ऐसी मछली को न-, अ, मछलियों का नाम बताऊंगा जो बहुत जल्दी अप, अप, आपके अपने aquarium में फुल, अपने फुल साइज़ में आ सकती है और मॉन्स्टर फिश की तरह दिख सकती है और बहुत जल्दी बड़ी होने वाली फ़िश, जो अगर आपको पता नहीं कि कौन सी फ़िश जल्दी बड़ी हो जाती है तो प्लीज़ आप मेरा वीडियो देखिए। और मैं और एक वीडियो बनाऊंगा कि which fishes grow bigger in size and need big aquarium. दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही कहना चाहूँ, चाहूँगा कि जो फ़िश बहुत जल्दी बड़ी होती है बस उसी फ़िश का मैं नाम बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगा, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए, शेयर कीजिए, bell icon दबाएं और कमेंट करना मत भूलिए। जितना आप मुझे कमेंट करेंगे उतने इंटरेस्टिंग VIDEOS में लाते रहूँगा। तो स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। दोस्तों, अ, कुछ, अ, बिगिनर्स होते हैं, न्यू aquarium hobbyist होते हैं, उन्हें, उनको पता नहीं होता, उनके पास भी बड़ी aquarium तो होती है लेकिन वो ऐसी फिश, अ, लाते हैं जो ज़्यादा जल्दी बड़ी होती है लेकिन उनको पता नहीं चलता। तो मेरा ये वीडियो देखिए और आप समझ सकते हो कि before buying the fish from aquarium shop ये fishes आप बिल्कुल भी बाय मत कीजिए। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तभी आप ये fishes बाय कीजिए। अगर आप ये fishes without any reasons खरीदोगे तो ये fishes बहुत ही जल्दी बड़े हो सकते हैं और बाद में आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स फेस कर सकते हैं regarding to your aquarium and aquarium setup. दोस्तों अगर आप ये fishes रखते हो तो आपको बड़े टैंक रखना ज़रूरी है। अगर आप बड़े टैंक नहीं रखोगे तो बहुत से प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़ सकती है। इसलिए अगर आप fishes पाल रहे हो तो बड़े टैंक रखना रखिए। क-, अ, मिनिमम आपकी, आपकी टैंक पाँच से छः फीट तक होनी चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको इसमें छः मछलियों का नाम बताऊंगा। तो सबसे पहली जो मछली है वो है GOLDFIS। दोस्तों GOLDFIS में बहुत सी वैरायटीज़ है, लेकिन ये जो GOLDFIS की वैरायटी है बहुत जल्दी बड़ी हो जाती है और इस GOLDFIS की वैरायटी का जो नाम है वो है Comet GOLDFIS, जो बहुत ही खाना खाती है, ज़्यादा वेस्ट प्रोड्यूस करती है और बहुत जल्दी बड़ी हो जाती है। ये करीब करीब दस इंच तक के फ़िश बड़ी हो जाती है Comet गोल्ड, और अपने ही अगर और थोड़ी बहुत एग्रेसिव होती है। अगर जब ये बड़ी हो जाती है और आप छोटे GOLDFIS रखते हो तो इसी वैरायटी वो Comet गोल्ड आपके छोटे GOLDFIS को खा भी सकती है, क्योंकि थोड़ी बहुत एग्रेसिव होती है और ज़्यादा खाने, खाना खाने की वजह से बहुत जल्दी ग्रोथ करती है और ज़्यादा वेस्ट प्रोड्यूस करती है। इसलिए आपको इसका फ़िल्टर कंडीशन में आपको अच्छा रखना पड़ सकता है। और इसकी जो, अ, टैंक, इसकी जो टैंक साइज़ है वो मिनिमम साढ़े चार से पाँच फीट के टैंक आपको रखना है अगर आप Comet GOLDFIS रखते हो तो। इस, इसकी जो ग्रोथ साइज़ है वो है टेन इंच तक ये बड़ी हो जाती है GOLDFIS। तो po-, point number two, point number two जो है वो है Oscar fish।
तो दोस्तों Oscar fish बहुत ही ब्यूटीफुल फ़िश है। इसकी इसकी जो ग्रोथ है वो है ट्वेल्व इंच तक इसकी ग्रोथ हो जाती है, एक फीट तक ये बड़ी हो जाती है फ़िश। और अगर ये फ़िश वाइल्ड इन्वायरमेंट में है तो पंद्रह इंच तक ये फ़िश बड़ी हो जाती है। अगर ये वाइल्ड फ़िश में तो मैं सॉरी अगर ये वाइल्ड इन्वायरमेंट में तो फिफ्टीन इंच तक ये बढ़ती है और ज़्यादा खाना खाती है, जिसकी वजह से ज़्यादा वेस्ट प्रोड्यूस करती है और फिल्ट्रेशन सिस्टम भी आपको अच्छा रखना रखना पड़ता है। और ये फ़िश जो है बहुत ही एग्रेसिव फ़िश है। अगर अगर आप इसके छोटी फ़िश रखते हो तो छोटी फ़िश को खा लेती है, फिर नुकसान पहुँचा सकती है। और ऑक्सर Oscar fish में भी बहुत सी वैरायटीज़ है, tiger oscar, fire oscar, albino oscar, ये सारी जल्दी बड़ी हो जाती है और एग्रेसिव होती है। तो दो, दोस्तों तीसरा जो फ़िश है वो है Clown लॉचेस। तीसरा जो है Clown लॉचेस जो बहुत ही ब्यूटीफुल दिखती है और बॉटम फीडर्स होती है। एक ग्रुप में रहना पसंद करती है, इसे आप ग्रुप में रखिए और बॉटम फीडर्स होती है और दिखने में बहुत ही खूबसूरत होती है। टाइगर बार्ब्स की तरह दिखती है, लेकिन टाइगर बार्ब्स की वैरायटी नहीं है। और इसकी जो ग्रोथ है वो है ट्वेल्व इंच तक ये बड़ी हो जाती है और इसे इसकी जो टैंक साइज आपको रखनी चाहिए वो minimum six five point five या फिर सिक्स फीट के आपको टैंक रखनी है। और ये बॉटम फीडर्स होते हैं, दिखने में बहुत ही खूबसूरत होती है और इसकी जो ग्रोथ होती है वो ट्वेल्व इंच तक इसकी ये ग्रोथ कर जाते हैं, बारह इंच तक, मतलब एक फीट तक ये बड़ी हो बड़ी हो सकती है ये Clown लॉच। तो चौथा जो फोर्थ जो फ़िश है वो है PLECO fish. PLECO fish तो आप सब जानते हैं, सब एक्वेरियम में पाई जाती है और बहुत ही कॉमन फ़िश उसमें से एक है। ये PLECO fish बहुत जल्दी ग्रोथ कर लेती है। इस, इस, इसकी जो साइज़ होती है PLECO fish की, ये एक से दो फीट तक बड़ी हो जाती है और इसकी जो लाइफ स्पैन होती है पंद्रह साल लाइफ स्पैन होती है और इसके ये दिखने में भी बहुत ब्यूटीफुल होती है और ये बहुत से एक्वेरियम में पाई जाती है और ये आलगे आलगे खाने का काम करती है PLECO fish. और इसकी जो इसकी मैंने कहा इसकी जो जितनी एक से दो फीट तक ये बड़ी हो जाती है और इसकी जो इसकी जो लाइफ स्पैन है वो है पंद्रह पंद्रह से चौदह से पंद्रह साल इसकी लाइफ स्पैन है। दोस्तों नेक्स्ट जो है वो है रेड बिली पाको फ़िश। दोस्तों ये पराना पिराना के पिराना फ़िश फैमिली से बिलोंग करती है, लेकिन एग्रेसिव नहीं होती है, बस वेजिटेरियन फ़िश फ़िश होती है ये, लेकिन पिराना से फैमिली से बिलोंग करती है, लेकिन एक कुछ भी पिराना की सिम्टम्स इसमें नहीं है, तो आप पाल सकते हो, बिना एग्रेसिव है, वेजिटेरियन फ़िश है। और अगर आप फ़िश रखते हो तो आप आपसे जितनी बड़ी टैंक हो सकते हैं फिर टैंक रख सकते हो। और, और ये जो तीस इंच तक ये रेड बेली पाको फ़िश बढ़ सकती है, थर्टी इंच तक है फ़िश ग्रोथ कर सकती है और वेजिटेरियन फ़िश फूड होती है।
और दिखने में बहुत ही ब्यूटीफुल फ़िश होती है ये। तो अगर आप ये फ़िश रखना चाहते हो तो आपकी टैंक साइज़ बहुत ही बड़ी होनी चाहिए कि थर्टी इंच तक बड़ी हो जाती है फ़िश, इसलिए आपको मिनिमम साढ़े सात से साढ़े छः से सात फीट की टैंक होना ज़रूरी है। तो नेक्स्ट तो नेक्स्ट फ़िश जो है वो है Paroon shark. सिक्स पॉइंट पर Paroon shark वो बहुत जल्दी रफ एंड टफ फ़िश होती है, बहुत ही हार्डी फिश फिश में से एक है। बहुत जल्दी ग्रोथ कर जाती है उसकी जो ए, एक फीट एक फीट तक और या फिर एक फीट से ज़्यादा भी एक पाई गई है ये फ़िश, एक फीट ज़्यादा ही बड़ी हो जाती है। अगर आप इसे प्रॉपर केयर करें तो भी ये बहुत से साल जी सकती है। इसकी लाइफ स्पेन भी पंद्रह से चौदह साल है। अगर आप करेक्ट और प्रॉपरली केयर आप इसे करते हो तो बहुत जल्दी ये ग्रोथ हो जाएगी और इसका कलर भी बहुत ही डार्क हो जाएगा और बहुत ही हार्डी फिशेज में से एक है। इसकी जो टैंक साइज़ होनी चाहिए आपको मिनिमम साढ़े चार से पाँच फीट के टैंक आप, आपके पास होना ज़रूरी है, क्योंकि ज़्यादा घूमना पसंद करते हैं, बहुत एक्टिव फिश फिशेज में से एक है Paroon shark. दोस्तों सब अभी सबसे लास्ट और बेस्ट पॉइंट सेवन का जो फ़िश है वो है tin fin barb. Tin fin barb भी आपने देखा होगा बहुत ही छोटी होती है, लेकिन बहुत जल्दी बड़ी हो जाती है फ़िश। देखने में बहुत ही ब्यूटीफुल फिशेज है। ये फोर्टीन इंच तक बड़ी हो जाती है। इसकी जो टैंक साइज़ वो है वो आपको साढ़े पाँच से छः फीट की टैंक रखना ज़रूरी है फिशेस को। और आप कभी भी इस फिशेस को पेड़ में ना रखें, अगर आप इसे पेड़ में रखते हो तो ये दूसरे फिशेस पर अटैक कर सकते हैं, उसके आँखें नोच सकते हैं, उस पर उसको डैमेज कर सकते हैं दूसरे फिश को। इसलिए आप कभी भी ग्रुप में रखिए, एक कूलिंग फिश में से एक है। इसलिए आप इसकी जो टैंक साइज़ है वो टैंक साइज़ साढ़े पाँच से छः फीट है और इसकी चौदह इंच तक बड़ी हो जाती है। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि कभी भी इसे छोटे एक्वेरियम में ना रखें। अगर छोटी फ़िश है तभी आप तीन फीट के एक्वेरियम में रख सकते हो और कभी भी पेड़ में ना रखें। दोस्तों ये था मेरा वीडियो, छोटा वीडियो था, बहुत ही शॉर्ट वीडियो था, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो था मेरा, इसलिए मेरा वीडियो अंत तक ज़रूर दे, देखने के लिए शुक्रिया। और हम जल्दी मिलते हैं मेरे अगले टॉपिक की ओर। और प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन दबाएं और कमेंट करना मत भूलिए। जितना मुझे कमेंट करेंगे उतने इंटरेस्टिंग VIDEOS मैं लाते रहूँगा। दोस्तों जल्दी मिलते हैं मेरे अगले टॉपिक के ऊपर, तब तक के लिए stay home stay safe.